स्री स्वामी नाराण भगवान नीचे, स्री अक्षर पुरुषत महाराज नीचे, स्री गुणातिता नंद स्वामी महाराज नीचे, स्री प्रमुक स्वामी महाराज नीचे, स्री महंत स्वामी महाराज नीचे, स्री प्रमुक स्वामी महाराज शतादी महत्सवनीचे, दरुर्बास पारायन ना गईकाले आपड़े छट्थो दिवस नो लाब लिदो आजे आपड़ा माटे सात्मों दिवस छे सत्चंगी जिवन अंतरगत स्विहरी गीता नहीं आ कथा नो आपड़े लाब लई रहा छिए गईकालनी कथाना एक बे प्रसंगों माटे नी स्पष्टता करी लई एक तो शिवलाल शेठ जारे सभानी अंदर बैसे ने सोपारी खाता हाता ते वकते आत्मानन स्वामिय तेमने टकोर करेली ए वात नी आपड़े स्पष्टता करिये छिए बीजी वात गुपालानन अंद स्वामिय शिवलाल शेठ आदी एक बदा भकतो न यवू कहिलू किये तमारे वहवार शिखो होय तो गरड़ाना पुझा स्वेठ पासे जजो अने वहवार अने मोक्ष बेई जोईता होय तो जुना गड़ना जोगी गुणाती तानंद स्वामिय पासे जजो ते सुन्दरी आणाना बदले गरड़ाना शेठ नी वात अप्रमाने छे ये निस पष्टता करी अवे त्यार पशी वात आवे छे कि आ लोकनी अन्दर जेजे अध्यात्मिक मारगमा आगळ वध्या छे तेनी पाचावल कोई सत्पुरुष्चनी कुरुपाज रहेली छे एमना आशिर वादज रहेला छे अने जना कारणे करीने ए पोताना जिवननी अंदर आगळ प्रगति करी शे क्या छे आपणे जोईये छे के आलोकनी अंदर जेम समर्ध स्वामी रामदास पते एक वखद विक्षा मागवा माटे शिवा जीना राज महलने विशे जाई छे अरे ट्यारे शिवा जिये मनन्थी नक्की करू के मारी पासे जे कई छे मारा गूरू ना आशिर वाद थी छे मारू छे पण शुँ, एम समझेने समग्र राज्य सम्रुद्धी बद्धूच गुरुना जोडिनी अंदर तमाना पत्तरमा लखिने मुक्वि लिदू, त्यारे समर्थ स्वामी रामदास जी कयो के शिवा जी आशू करिऊ त्यारे शिवा जी वू बोला के स्वामी जी आ लोक नी अंदर वदा संसार ना सुख चे दुख दायक चे इटले आपने में अरपण करी दिदू छे अने त्यारे त्ये वक्ते समर्थ स्वामी रामदासे पन कयो के तने खबरत छे कि आ बद्धूज दुख रूप छे अने जिवान नी अंदर बंधन रूप छे अने तू मने आपे से एने बदले तूज राखने पन जा तारी आवी समर्पन भावना नी भावना जोईने हुँ तने अमारा ओडेला वस्तर नियंदर ते एक नानो यो कपडा नो टुकडो भगवा रंग नो आपूचु एनी सामेतु नजर राख जे के जथी करिने तने आ संसार नियंदर कोईपण प्रकार नू बंधन नही थाई अने त्यार्थी शिवाजे पोते पोताना जिवान नियंदर ए भगवा रंग नो जंडो फरकावेलो छे एवा भगवा रंगे रंगायला शिवाजी पोते आ संसार नियंदर बंधाया न थी अने टलाज माटे आपड़े समझी लेवानू के आ लोक नी अंदर संत भगर आपड़ने कोई साचा मर्गे लईजेशक्तु न थी जो आपड़े विचार करिये तो अपण आपड़े ख्याला आवे कि भगवात नी अंदर चतास कंदमा बिजु आख्यान आवेशे द्रुजी नू प्रसंग बाउज जानीतो छे पन चताय पन थड़ोग आपड़े यानी अंदर मर्म समझवा माटे विचारिये जरे पिताना खोड़ा नी अंदर बेशवा माटे जाए चे या तारी अपर माताई याने बेवेण कया तारे तारा पिताना खोड़ा मा बेशवु होई तो कातो मारे कुखे जनमले याने कातो तु भगवान ने तपे करिने प्रसंग कर अबे वाक्याना कालणे करे नाना येवा पाँच वरसना द्रुजी रडता-रडता पुता नी मातानी पासे गया अनि माता ये पुताना बालव वड़े करे ने द्रुजीना आसुलूची पाणी पाई माता उपर आत फेरवी वाचसले वर्शावीने कयो के बेटातन थयूशू विगते बदी दुरूजी वादकरी इंत्यारे तिवक्ते नी माता सु नीती हती ने इतले एने खुब ब्रह्मती दुरूजी ने कयो के सुर्ची नाम नी माता ये जे किदू छे ने साचू छे के तु जंगलनी अंदर जैएने भगवानने प्रसन करतो तने तारा पिताना खोडानी अंदर बेशवा मले हैं एटले तो के मारे जंगलमा जवानू के हा बिटा अरती वकते सुनिती पोताना बालाग पांच वरसना बालाग दुरूने एविडिते जंगलनी परिश्थित्तिती वाकेप करे छे पाण बे वातनू ध्यान दोरे छे एक तो सुनिती इसुरुची नी मातानी आग्नाने माशिरवाद लैने निकल जिये अने बीजू रस्तामा कोई पुण जग्याए भगवाननु मंदीर आवे देरू आवे कोई भगवानना संत पधारे तो एमने त्या आगर सास्टं दन्वत प्रणाम करी पगे लागी चरणस पर्ष करी माथे चड़ावी अने प्रार्थना करी ने आशिरवाद लेजे अने त्यारे तेवक्ते दुरूजी पोते नानायवा पांच वरस्त ना बालक कोपिन धारण करी चे अने ब्रमिजारीनों वेश धारण करी आथमा मालालाई शुरूची नामनी मातानी पासे जैने आशिरवाद लेने कयो के मातुमने आशिरवाद आप मारिया तपस तप करवानी यात्रा सफळ बने त्यारे तेवक्त ना समनी अंद सुरूची ने मनमा एम थयो के मेतो आने दरावा माटे गिदूत्वने आतो निकली जाएश उतानपाद राजाने दिरेरेन कयो कि एने पाचो वाळव राजाय प्रधानजी ने मोकली ने कयो कि दूरूच कुमार ने पाचा बुलाव और अत्यारे जो पाचा आवी जाएए तो एने अटधू राजा पम आवसे प्रधान जी उतावडे पकले जाये से यजीतो नगर ना दर्वाजानी बार निकलता न थी त्यां दुरूजी ने मली सलाम मारीन कयो कि राजकुवर महरादा साहिब आपने पाछा बुलावे से अरे केवराईवुचे के जो आप पाछा बदारो तो अत्यारे तमने अड़धू राज्य लखी आप्पा माटे तयार छे पण दुरूजी मन्ति नक्के करेलू एन इमाताना संस्कार ना कारणे करिने के गमे त्यवा प्रलोभन आवे तो पन भगवान ने पामवा माटे जवू छे भगवान ने तपे करिने राजी करवा छे तो प्रलोभन मा रेवू नथी संस्कारी एवा द्रोजी पोते मन्ति विचार करों के अजुतु में घरबार छोडू छे नगर छडू नती नगर नी बार जता पहला मने जो अड़्धू राज्य मलतु होई ए भगवान ने राजी करवा माटे तप करवा जाऊचुन एमा मलतु होई तो पछिमू तप करिने भगवान ने प्रसन्न करीश तो मने शुन नहीं मले एवा एक हेतु थी दुरूवजी पोते ए प्रलोभन्ने ठुकरावी ने पोते जंगलनी अंदर निकले छे अगल जता जता नारद जी जेवा संते अमने मले हा नारद जी ए नाना येवा बालाक ने जोईने जुई विचार करीलो आकोई रखडतो छोकरो न थी आकोई राजानो राजकुवर होय एन घरनी अंदर काईक विचामनो उभी थाय अशे एटले माटे निकलेगियो लागा जे बाई चुँ क्या जाये छे दन्डबत प्रणाम करीने नारद जीना चरणारविंदनी दुली मस्तक उपर लगाई अन कयोग स्वामी जी महराज आश्विर्वाद आपो मारी आतरा तप करवानी सफड थाये अने त्यारेत एवक्ते नारद मुनी अपकोते त्या आगळ और आजी थायने एना मस्तक उपर बेहात मुके ने कयोग जा एक तो पहला मदुवन नामना वनने विशेज जे ने बीजु हूँ तने मंत्र आपो एनो जाप करजे घरेती निकलवाने इपरणा एनी मातानी अती पन पाँच बरसना बालक ने एनी साधनाए करी ने भगवान प्रसन नथी थाया भगवाना दर्शन नची आप्या एतो नारद जी जेवा पवित्र शंतना वचने करी नेज एने साक्षातकार भगवान ना दर्शन थया छे बाकि जो छव मैनानी साधना मा भगवान मली जता होई तो साइट साइट अज्यार वरस सुधी साधना करना राना इपन भगवान ना दर्शन थया नथी तो साधना करवी ए महत्वनी नथी पण ए साधनाना मारगे निकला होई त्यारे आपणने एवा परमेकांतिक सत्पुरुष मलेने एनी कृपा थायने त्यारे ज आपणा जिवरनी अंदर आपणे प्रगतिक करीशक किये छे जें गरिडा मध्यव रक्णना सात्मा मचना मरतनी अंदर भगवान स्वामी नाराण पोते परमांसो ना प्रश्टन ने जवाब आपता कहे छे प्रश्टन एवो पुछायो के महराज जिवरनी अंदर वैराग्य नथी तो वैराग लावो होय तो शुक करू आको येवी वस्तु नती के बजारनी अंदर रुपिया खर्चे वेचाती मले काणके अनंद जनमती आपणे विशय ने भगव तायवाची एटले ए विशय आकारेज आपणी वुरुत्ती थैगेली छे अवे एमाथी राग के बीरी ते टले टलोव भव मुश्केल छे अने त्यारे ते वक्ते वगवान स्वामिनार अण गरिडा मध्यना सात्मा वचनामरत ने अंदर माराज गह चे के कोई अतिशय मुटा संत होय अनि अति मन कर्म वचने करेने सेवा करे तो परमेश्वर दयाडू चे तो एना पर कुर्पादस्टी करे अने क्या विचारो वईराग्य रहीत चे माटे ने वईराग्य प्राप्त थाओ तो आपडा सास्तरों नी अंदर रहेला प्रसंगों ने बउज बुद्धिवी पुर्वक विचारी ने समझवानों प्रयत्न करिये ने तोच आपडा जिवर ने अंदर आपड़ने वात समझाए एम छे ले एटला माटे थैने महराजे एव किदू के कोई अतिशे मोटा संतनी सेवा करवा थी वईराग्य प्राप्त थाई छे तो आपड़े विचार करिये के यहां गळ निश्कूलानंद स्वामी संत विनारे साची कोण कहे सारा सुखनी वात दया रही चे जेना दीलमा नती गटमा घाट ये संतनी गरिमाँ समझावे चे के जेना रदैनी अंदर जगत सबंदी कोई पदार्तनों अंतरनी अंदर लेश मात्र घाट नथी थतो केवड ने केवड संपुर्ण पणे त्रणे अवस्तानी अंदर पोताना शरिरना रुमाडे रुमाडे एपोती अक्षर ब्रह्म चे ने मारा आतमा ने विशे परमात्मा बिराज मान चे एवु सदाई समझता होई ने एवा संद चे ए आपणने जारे आवी साथी वाद करी शक्षे बागी आजे दुनिया नी अंदर भगू वस्तर पेरा पसी सत्य केटलू कही शकाए ने सत्य केटलू न कही शकाए एनो भेद तो पोताना जिवन नी अंदर रहेली साधना वडे करीने देखाया आवे छे इटलाज माटे लोयाना बारमा वचनामरत नी अंदर महराज आपणने बधाने त्रण सबी कल्पने त्रण निर्वी कल्प निश्चे नी वाद करे छे त्रण नो अर्थेयन ताय चे के उत्तम मध्यमने कनीष्ट महाराज पोते गे छे के निरिवी कल्प निश्चे करवो निश्चे करवानों छे पुरुष्वत्तम नाराणनो पन भगवन सामी नाराण आपडने किटली सरस्म जनी बात करे छे के पोताना आत्माने अक्षर रूप मानिने पुरुषत्तम नाराणनी सामीशेवग भावे भक्ती उपासना करे येवो जे भगवद भक्त होई एने निरिविकल्प निश्चेवाणो भगवद भक्त जानिये अभीवात लोयाना बार्मा वच्चिनामरत्वी उन्दर अजभूत लखीशे त्यारे परमनस ये ब्रस्टन करो के महाराज तमे वात करोशे बराबर पणा त्रण बेद स्याने लिदे बड़्या जो श्रीजी महाराज अध्यात्मीक मारगनी अंदर आपणने केटलु सचोट द्यने गिनान आपेशे महाराज के जने जिवा गुरू मला त्यने तेवा ए प्रकारना निश्चेई थया उत्तम वालाने उत्तम मला तो उत्तम निश्चेई थयो मध्यम वालाने मध्यम मला तो गुद्मध्यम निश्चाई तयो अने कनिष्ट वालाने कनिष्ट मला तने कनिष्ट निश्चाई थाये जे जेवा गुरु मले एवो एना जिवन नी अंदर एने भगवान नो निश्चाई थतो होई छे इटले माता भक्तिये जे प्रश्ण बुचोचे एक सामाईन प्रश्ण नथी अने बालप्रभु गन्शाम महराजे जे जवाहा बैपोचे एक पन सामाईन नथी तो आपड़ने बतावेचे कि जने अक्षर ब्रह्म मले नेने पुरुष्वत मले जे मुझे विवेक्षागर सामी पते वाद करेशे कि आपड़े राधा रूप बनिये तो क्रश्ण नी भक्ति करी शक्ये सिता जेवी स्थिती प्रात्त करिये तो राम नी भक्ति करी शक्ये नर क्याता अरजुन जेवी समझन द्रड करिये तो नाराण क्याता क्रस्तनी भक्ती करी शक्ये एम आपडे स्वामी और नाराण क्याता स्वामी रूप बनिये क्याता अक्षर रूप बनिये तो नाराण नी के पुरुषत्तमनी भक्ती करी शक्ये एपन करावे कौन एनु महत्तम बाबत आपड़ने महाराज समझावता कैचे कि जने जिवां गुरु मले एने ओ निश्चरी थाए माटे आपडे खरेखर सदभाज्य शाली छिए कि जे भगवान सामी नाराण पोते पोताना अक्षर धामने विशे थी जे सिद्धान्त लईने आएवाता जे अक्षरम हम पुरुश्वत्म दासोसमी जे गुरुहरी महंत सामी महाराज आपड़ने मंतर आपड़ो छे ए सिद्धान्त ने महाराज पोताना धामने विशे थी लईना आएवातान ए सिद्धान्त अपणने प्राप्त थे होचे जे ब्रह्म सर्भ शास्टिजी महाराजे पोते पोताना जिवनकाल धर्माननने अंदर किटला बदा कष्टो सहन करीने अपमानने तिरस्कार सहन करिने आपड़ अबध्धाना जिवनने अंदर अक्षर ने बुरुषत्तमनी उपासनानू द्रड गिनान थाए इतला मटे थेने अमने मूर्ती मान महराज नी जोडे अमना उत्तम बक्तने अपड़रावी अने आपड़ने बध्धाने अक्षरे सहितनी उपासना बुरुषत्तमनी करवानी आपड़ने रीत रसम आपी दिधी अने आजे आपड़ने बधा जानियें छे के 133 वरस पूरा थवाये आवया अब बिये पिये संस्तानी स्थापना थाई यहने तो जो आवा सत्गुरुष आपड़ने मले ने तोज आपड़ने साचे उपासनानी वात पण समझाए ये शिवाई समझाती नथी जेम आपड़ने बधा जानियें छे के जुनागड़नी अंदर गुणाती तानंद स्वामी पोते बिराज माना आता अरे ते वकत ना समयनी अंदर उना नी अंदर जी सेट परिवार बदो रहतो तो ये लोको त्याँ थी निकली कोईक सरकारी दरबारी का कचेरी तरप थी कोईक गुणानी अंदर आवी गेला अने येलोकोई मनमा विचार करो गयावे आ उन्ना छोड़िन तो आपड़ने निकली जेवु पड़शे अने जुना गड़नी अंदर आवी ने रया ने त्यारे एमने विचार आएवो कि आपड़ गुणातितानंद सामी पासे जैने वाद करिये अने आमा थी आपड़ने काईक मुक्ती मले अने तिये वक्ते गुणातितानन स्वामी पासे गया वनिक बुद्धी वापरीने स्वामेने कयोग स्वामी आवा प्रश्णों नी अंदर अमे बदाय फसाया ची जो आप दया करिदो अने आमाथी आमे मुक्त थाई जे तो अमे राधारमण देवना गर्व गुरुनी अंदर जे दरवा जाशेने चांदीना कमाड बनावी आपिये आवी अमारी इच्छा चे अरे त्यारे तिये वक्ते जुनागड़नु मंदीर तो गुणातितानन अंद सामिय पोते पोताना बहु बढ़ वड़े करिने अधूरु पूरु कारिय करियो अवेली बनावी हरी भग्तोना उतारा बनाया सरस्मजानु कारिय सामिय पोते करता था एमा सनमा सुगंद भड़े एम आ देवना मंदीर ना दरवाजा चांदीना थता होय तो कोण राजी ना थाए पण गुणातितानन सामिय विचार करो के सिखर कदाज भविच्यनी इंदर सोनाना थशे पण आवनार मुमुक्ष नु अंतर सरूप निष्टा वगर नु रई जाये ने तो नकामू पड़े एटले गुणातितानन्द सामिय पोते तेवकत ना समयनी अंदर गिदू के तमारी मानता तमारी पासे राखो अमेजे तमने मानता आपी ये तमें स्विकारवा तयार छो तो भगवन सामिय नारणनी कुरुपाथी तमारा बद्धाज कार्य सरल बनी जाये अने त्यारे तेवकते उनाना सिठ्यावे कयो के बोलो सामिय शू आपनी आगिना अने त्यारे सामिय बोला के चांदीना कमाड करवा नी तो वाद रवादो पण तमें अमारा वचन वड़े करिने भगवन सामिय नारण सर्वाउतार ना अउतारी छे एवी द्रड निष्टा गरोन तो भगवान तमरो वाखो वाळ नही थवादे जो याद राखे पो त्याना अंतरनी अंदर जगत नो घाट नथी एवा जे संथ चे एज संथ आपडने भगवान नो साचो निष्चई करावे चे बाकि आपड़ तो जे मंदीर नि अंदर जेव देव बद्राव हो यानो आपडने निष्चे तो होएच्छे परंतु आपडने मला जे प्रत्तक्ष प्रमान पुरुषत्त मनाराण स्वामिनारान स्वरूपे मला जे आपड़ा इष्टदेव छे ने इष्टदेवनी विशेनी आपड़ी अनन्य भक्ती होवी जोईये एना हेतूती गुणातितानन स्वामी अमने आप्रकारे वाद करी और ए लोकोये पने वी मानता स्विकारे अने स्वामीना आश्विरवाद थी एमना जिवननी अन्दर ए प्रकाई समयनी अन्दर वधूज एमनू कार्य सफळ बनू तो जो आपड़ने वात समझावे छे कि आ जगतनी अन्दर निश्कुडानन स्वामी पोते केचे कि संत विनारे साची कौन कहे अलोकनी अन्दर पन आपड़े जानियें छे के संत छे ने आपड़ने साचू एटला माटे के के कदाच महराजे वचनामरत नी अन्दर छेलाना 21 ना वचनामात्म लख्यू कि साचो मित्र कोने जानवो तो केवाये चे के हितनी वाद पन दुख लगाड़ी ने आपड़ने कोई कहे नी साचो मित्र जार्यावा गुणातीत सत्पुरुष्चे ने आपड़ा जीवनना मित्र पन चे आपड़ा जीवनना माता पन चे अपड़ा जीवननी अंदर अपड़ा पिता पण छे अपड़ा जीवननी अंदर अध्यात्मीक मारगंनी अंदर मोक्षना दाता पण छे पन इक क्यारे तो जैने जेवी जरुवियात लागे ते प्रकारे स्वामी पोते ते वकत ना समय नी अंदर भक्तो ने पोते वातो करता एम आ पुर्थी उपर गुणातित परंपरा नी अंदर ब्रह्म सर्व भगजी महराज, सास्टी जी महराज, योगी जी महराज, प्रमुक्सामी महराज ने वर्तमान काले महंत स्वामी महराज आपणने साची वात समझावे शे सास्ट्रीजी महराज पोते अफरीकाना हरीभक्तों ने पत्तर लख्यों ने अनी अंदर अमने पोते स्पष्ट पने क्याईू कि अमने आडिये वडी वातों करिने कोई ने कवले रवाडे चड़वानू अमने फावतु नथी तो महराजनों जे सिद्धान्त ने रद्गत अभीपराये चे ए जे वात चाली आवे चे ए वातने जमें पकड़ी रहा चे ए वातनी जी उपास्तानू फुरवतन कडिये चे अने एमा कदाज नाना मोटा कस्टो आवे तो ये भगवान नी इच्छाती आवे शे एने सहन करशू तो जो आ प्रकारे सास्टीजी महराजे पन पोते पोताना जीवननी अंदर एज रित थी एमने आकारिय करिऊ शे अने जेने साची वात केवी घडती होए ते अमने पोते पोताना जीवनी इंदर साची वात पण लिश मत्र शंका राख्या वगर अमने करी शे अने आपड़ जानिये चे के जारे सारंपूर नी अंदर मंदीर बनतोतु जमिन नुदान लिमबडी ठाकोर साहिवे आपेलू अने ते वक्ते सास्टीजी महराज पोते सारंपूर मा भिराजे शे ठाकोर साहिब हनमान जीना दर्शन करवा पदायरा अने ते जारे ठाकोर साहिब आपडा मंदीरे दर्शन करवा माँटे आवगा क्याता के बदू काम चालतु तुई जोवा माँटे आवेला अने सास्टी जी महाराज बदू कार्य बतावेशे ने त्यारे तिये वक्ते देले रेने ठाकोर साबे प्रस्टन पूछो के सामी जी राधाकर्ष्टन क्या बदलावाना क्यारे शास्टी जी महाराज निदढ़क पने पने कोईपन प्रकारनी शंकार आख्या वागर चिन्ताघ कर्या वागर ठाकोर साब ये तो प्रथम खंडनी अंदर आमने बदुर रावशो तो के मद्य खंड मा क्यारे साष्टी जी महाराज पते बोला के ठाकोर साइब मुंडायवू छे आक्षर ने पुरुशत्तम माटे एटले आमें मध्यखंड नी अंदर तो महाराज स्वामी एने गुपडा नन स्वामी नी मुर्ती बदरावाना छिए ठीक छे तमें जे बदरावो ते पाण एवकत ना समय नी अंदर मानों के कदार ठाकोर साइब ने आवू कैता बीक लागे ने न कई शके तो तो एना अंतरन अंदर प्रभूनू द्रड ग्नान ना कैवाए पच्छी पन आपड़े करण परमपरा मां सामबले लिए एक वात एवी पन छे के ठाकोर साइब तो जांती विदा है तया पन कोई किदू के सामी तमे आव किदू अने ठाकोर साइब ना मनमा विच्चारायवक मारया या आवू मंदिर करवा देवू न थी लाओ अमने जमिन पाची आपी जो तोथ सु करो अवे मंदिर अड़दे पुरू थवा आवेलू अतु क्यारे सास्टी महाराज हस्ता हस्ता बोला के नवी किले नव दाव बीजी जग्या जेशन बीजू मंदिर उभू करशू जेवी महाराजनी मरजी जो आटलू द्रड भगवाननु जना जिवननी इंदर ग्णान होयने एज बिजाने आवू अक्षरे सहित बुरुषत्तमनी क्याता अक्षर उर्प बनिने बुरुषत्तमनी बक्ती करवानू सिद्धान्दनु ग्णान आपी अने समझावी शके और एटलाज माटे वडुदरानी अंदर मंदिर नी पाचणनी रविशी नी अंदर वेसीने पीजिना जिठा भगवाईने सास्टी जी महराजे अद्भूत्त आप्रकारे अक्षर ने पुरुषत्तमने सत्पुरुष मोक्षनु द्वार चेनी वातो करवानी शरुवात करी तो सयन आर्ती ये शरुवात करीने मंगडा आर्ती भुद्धी यमने एकत जिग्याव पर बेसीने वातो करी एमने दड़ता कराविदी दी अने पची तो एपोदे जिठा बगत तिया आगल मुंबई नी अंदर मंदीत मा कुठारी तरीके बन रहेला अने पची एमने पोते दिख्चाली दीने निर्गुणदा सामी के जैमने अपरीका जेवा देशनी अंदर 20-20 मन सुधी वजन जोके एटला पत्तरों लखी लखीने अक्षरने पुरुषत्तमनी उपासनानी वात नुँ प्रवर्तन एमने पोतेक कर्यू जो सास्टीजी महराजना अंतरनी अंदर द्रड हतू उतोद एना कारणे करिने प्रगट भगवान अपरुथिव पर वीचरेचे वातने एमने सहस्ताथी करी दिथी जेम आपडे जानियेचे के जारे बोचासन अनके वडतालनी अंदर थी सास्टीजी महराज बार निकल्या पची थोड़ाग दिवसो पची नडियाद नियंदर थी वखतना साक्षर एपोते तिया आगळ नडियाद मर्यताता अने एमने खबर पड़ी किया सास्तरी यगन पुरुषदास कोई विचक्षण बुद्धी वड़ाशे अने एपोते आपरमाने संस्ता छोड़ी ने बार निकल्या नहीं पन निकल्याशे नूं कारण तो कई गशे ने एम समझीने एमने जारे तिया आगल बुलावा मायवा अने सास्टी जी माराज ने आवात करी त्यारे सास्टी जी माराज पोता नी मन घड़त वात करी ने वात नथी करी एमने पोते तेवखत ना समनी अंदर वच्णामरदनो आधार लईने बतीज वातों करता छेले बध्यनू यक्विश्मू वच्णामरद जेवी परोक्ष भक्तने भगवाननी विशे दरेकने प्रतिती छे एवी प्रतिती जो प्रतक्ष भगवानना भक्तने संतने विशे आवेतने मुद्धो आथमा आयो वरतालना पाचमा वचनामरतनी अंदर माराज गिदुग 100 जनमनी कसर आना जनमे टालबी होई तो तो महराज केटलू सरल बतावेचे के जेम अमारी मांसी भुजा करो चो एम भेली अमारा उत्तम भक्त नी पन एवीज मांसी भुजा करो तो तमारी आना जनमे सोजनमनी कसर टड़े अब धा वचनामरत नो आधार उपर थी ते वकत ना समझी अंदर एमने आ वाद समझाई गई अने शास्ट्रीजी महराज पोते जे करेशे बराबर करेशे अने त्यारे ते वकते एमने पोते वाद करता कयो के स्वामी यगनपुरुषदास अत्यारेत्वा उपास्नाना प्रवर्तनना कार्या निंदर मंड्या छे उड़ भविश्य निंदर एमना शिश्यो एमनी सोनाना स्याहसन निंदर मुर्ती वदरावशे आवी अनुभूती शास्टिजी महराजना लोईना कणे कणनी अंदर भगवानना द्रड गिनाननी द्रडतावाळू जिवन हत्तुन एटलेया थाई अपड़े जानिये चे के करिणाना टेकरा माटे शास्टिजी महराजे बोते संकल्ब गरेलो के आपड़े इं आगळ महराजनों संकल्ब अधूरू छे ते पूरो करवा माटे अध्भूत मंदीर करवू छे अने ए मंदीर करवा माटे नी जग्या मागणी करिली पण जग्या कोई संजोगो नियंदर मले नैं लाल अक्षरे सेरो मारीने कैदे देलू के सास्त्री यगन पुरुष्दासने गर्डामा तो नहीं पण गर्डानी सिम्मा पण नहीं तसूवा जेटली पण जमिन ना आपिवी एवो निर्णै राज्य सरकार तरथी लेवायलो हतो परंतु सास्ती जी महाराज गोविंची चुडासमा साय बहुचविचक्षन बुद्धी वाला अने अमनी साथे बैसी अने कल्ला को सुधी अमने जारे वातों करी ने त्यारे अमने वात है बैठी कि सास्टी जी महाराज महाराज ना सिद्धान्तितिनी विरुद लिश मात्र चालता न थी अने सस्टी जी महराजना संकलप ना बले करिने भगवान नी इच्छा थी सस्टी महराज बोलेलाने की एक वखत राजपलटों थवो करो थशे अने महराजनो संकलप पूरो थशे अने गोविनसी चुड़ासमा साहेपोते ए वकत ना समय नी अंदर कलेक्टर तरीके तियांगल मुकाया अने पची एमने आवी ने सामी ने करो अरजी अने काल तमने जमी नापी देए तो जो आनु कारण काई होई तो आपड़े समझी लेवा अनुके संत छे यह मिशा अपड़ा जिवननी अंदर सभाव दोश प्रकुर्टी टालवा माटे तईने हीतनी तो वात करेच पण एनाती महत्तम बाब दावेशे के सरूब निष्टानी वात करवा माँ पण क्या हे अमने पोताना जिवननी अंदर कोईपण प्रकारनी बीक राकी नती इटले ज गुर्दंदास कोठारी एक वकत सास्टी महारा ने कयो कि यगनपुरुष्दास तमे थोड़ू माप मार्यो बागी तमारी साधूता तमारू जीवन तमारी भक्ती जोईने तो वड़तालनी अंदर बेहज्जार साधूमा आथीनी अंबाडी पर कोईनी अंबाडी याथीये बेहरेने काडवानो अउशर आवें तो तमे आवो एवा एक नंबर ना साधू छो पन आवोचू करों त्यारे सास्टी महाराज पते बोले लागे कुठारी महाराज क्रियाना धनी आपड़े थाईये तो आपड़ने प् साधू अने मुटी बर बचास हरी भक्तो ना एक समुदाइनी अंदर ती शरू थैली आ बीए पीए संस्ता आजे लक्षावदी मनुष्यो हरी भक्तो गुणु भावियो अने बारसो मंदीरो अने 1107 ती अने सास्तरो ती आ संस्ता शोभी रही छे एने विशेश वातो आप झाल